से जो आप सभी के लिए एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट किए गए हैं उनके ऑफलाइन फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में कि आप सभी को Cantonment Board Nasirabad Ajmer Rajasthan का ऑफलाइन फॉर्म कैसे फिलअप करना होगा। साथ ही फ्रेंड्स आपको इसका लिफाफा कैसे फिलअप करना है, ये आपका तीन पृष्ठ का यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म रहने वाला है। इसको आप सभी को कैसे फिलअप करना होगा कंप्लीट डिटेल जानकारी आज की इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो यार यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। सबसे पहले बात करेंगे इसके एजुकेशन Qualification को लेकर, उसके बाद फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में, उसके बाद बात करेंगे आपके डॉक्यूमेंट को लेकर कि आप सभी को कौन कौन से डॉक्यूमेंट की यहाँ पर फोटोकॉपी करवा लेनी होगी। देखिए आप सभी के लिए Cantonment Board Nasirabad Ajmer Rajasthan की तरफ से आप सभी के लिए भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है और आप सभी के एप्लीकेशन फॉर्म 5 जनवरी 2023 से आप सभी के एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। यदि बात करेंगे अप्लाई करने की Last date के बारे में तो आप सभी 5 फरवरी 2023 तक यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। आपकी जो Total Post रहने वाली, टोटल आपके यहाँ पर बयालीस पोस्ट रहने वाली हैं। आपकी ऑल इंडिया भर्ती रहने वाली, यानी कि आप कहीं से किसी स्टेट से बिलोंग करते हो, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, आप सभी आवेदन कर सकेंगे। मेल एंड Female दोनों कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। जो आपकी मिनिमम यहाँ पर Qualification रखी गई वो आपकी 5th पास रखी गई है। यदि बात करेंगे आपकी एज की लिमिट को लेकर तो जनरल कैंडिडेट इक्कीस से तीस साल तक आवेदन कर पाएंगे। ओबीसी कैंडिडेट इक्कीस से तैंतीस साल तक, एससी एसटी कैंडिडेट यहाँ पर इक्कीस से पैंतीस साल तक आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर जो आपकी एप्लीकेशन फ़ी रखी गई जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की यहाँ पर तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखी गई है। एससी एसटी Female कैंडिडेट की कोई भी आपकी यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। जो आपको एप्लीकेशन फ़ी का पेमेंट करना होगा वो आपको postal order and demand draft के थ्रू करना होगा। कैसे करना होगा ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अब चलिए फ्रेंड जान लेते हैं इसके एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। ये आपका इसका एप्लीकेशन फॉर्म रहने वाला है जिसको आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, या तो आप सभी सिंपली गूगल पर जाकर क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद वहां पर जाकर सर्च कर सकते हैं रोजगार की खोज, या आप सभी को क्या करना है लिंक आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी प्रोवाइड करा दिया गया है, आप वहां से इसकी डिटेल में Qualification चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही इसका ये एप्लीकेशन फॉर्म पीडीएफ का प्रिंट आउट निकालने के बाद अप्लाई भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप सभी को क्या करना है, एक पासपोर्ट साइज फोटो आप सभी को यहाँ पर अपना चिपका देना होगा। तो आपको याद रखना पासपोर्ट साइज फोटो चिपकाने के बाद आप सभी को यहाँ पर अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। आपको सिग्नेचर इस प्रकार से करने के आधे सिग्नेचर आपके फोटोग्राफ के ऊपर रहने चाहिए और आधे सिग्नेचर आपके फोटोग्राफ के बाहर रहने चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी यहाँ पर किस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हो इस पोस्ट का आप सभी को यहाँ पर नाम मेंशन कर देना होगा। इसके बाद आप सभी को अपना नाम यहाँ पर मेंशन करना है। इसके बाद आपको अपने पिताजी का यहाँ पर नाम मेंशन कर देना होगा। इसके बाद आपको परमानेंट पोस्टल एड्रेस और आपको यहाँ पर प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस के बारे में जानकारी देनी होगी।
देखिए फ्रेंड्स, यदि आपके प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस और परमानेंट पोस्टल जो आपके एड्रेस हैं वो अलग अलग हैं तो आप यहाँ पर अलग अलग फिल कर देंगे, कोई भी आपकी प्रॉब्लम नहीं रहने वाली है। आप सभी के बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं कि भाई हमारा एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप तो रिजेक्ट तो नहीं हो जाएगा, तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा जो आपका परमानेंट पोस्टल एड्रेस होता है वो वो एड्रेस होता है जो आपके आधार कार्ड में होता है, और प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस वो होता है जब भी आप फिलहाल में कहाँ पर रह रहे हैं। आपका एडमिट कार्ड यदि आप जो आपके आधार कार्ड में परमानेंट एड्रेस है वहाँ पर आप नहीं मंगाना चाहते हो, आप कहीं और बाहर रहते हैं तो उस एड्रेस को आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। जो भी आप अपना यहाँ पर एड्रेस प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस में मेंशन करेंगे वहीं पर आप सभी का एडमिट कार्ड आने वाला है। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना है, यहाँ पर आप सभी को सबसे पहले आपको अपने गांव का नाम लिखना होगा। इसके बाद आपका पोस्ट ऑफिस क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्टेट क्या है, यहाँ पर आप सभी को पिन कोड मेंशन कर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को अपने यहाँ पर प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस के बारे में जानकारी देनी होगी। सबसे पहले अपने गांव या शहर का नाम, पोस्ट ऑफिस क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्टेट क्या है, पिन कोड आप सभी यहाँ पर मेंशन कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को अपना एक मोबाइल नंबर मेंशन करना है। देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट गलती कर देते तो मैंने यहाँ पर एक टिक का मार्क लगा हुआ है। देखिए यदि आप पास कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर है, लैंडलाइन आपके पास नंबर है तो आप सभी यहाँ पर मेंशन करेंगे, वरना आप सभी को क्या करना है, इस कॉलम को आपको रिक्त छोड़ देना होगा। ये आपका ऑप्शनल रहने वाला है, कोई भी आपका एक कॉलम कंपलसरी नहीं रहने वाला है। इसके बाद आप सभी को अपनी एक ईमेल आईडी यहाँ पर मेंशन करनी होगी। इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, सबसे पहले दिन में, फिर मंथ में, फिर ईयर में तो आप सभी को अपने यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ मेंशन कर देनी होगी। इसके बाद आप सभी को अपनी एज को कैलकुलेट करना है एक दिसंबर 2022 है कि आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो कितने दिन, कितने मंथ और कितने ईयर की हो रही है वो आप सभी यहाँ पर मेंशन करेंगे। याद रखना सबसे पहले डेट मेंशन करनी होगी, फिर मंथ मेंशन करना, फिर ईयर आपको मेंशन करनी होगी। आप सभी को यहाँ पर उल्टा पुल्टा नहीं लिख देना, वरना आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। इस प्रकार जो आपका फर्स्ट पृष्ठ है वो कंप्लीट फिलअप हो चुका होगा। अब आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यार आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक तो बनता है, एक लाइक तो जरूर कर देना। आप सभी को चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो ऐसे ऑफलाइन फॉर्म के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स इसके बाद आपका जेंडर क्या है, यदि आप मेल हैं तो मेल पर टिक का चिन्ह लगाएं, फीमेल है तो फीमेल टिक चिन्ह लगा देंगे, other है तो other पर आप अपने जेंडर के अकॉर्डिंग आप सभी यहाँ पर टिक का चिन्ह लगा देंगे। इसके बाद आपका मैरिटल स्टेटस क्या है, मैरिड है अनमैरिड है, उस पर आप सभी को यहाँ पर टिक का चिन्ह लगा देना होगा। इसके बाद यदि आप देखिए जिस भी कैटेगरी से यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो उसके नीचे आप सभी को यहाँ पर टिक का चिन्ह लगा देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पर अपनी एजुकेशन Qualification के बारे में जानकारी देनी होगी। सबसे पहले आपको यहाँ पर सीरियल नंबर लिख देना है। अभी आप सभी के बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि भाई यहाँ पर कुछ भर्तियाँ ऐसी जो 5th पास हैं, क्या भाई हमको यहाँ पर 5th का पास की ही मार्कशीट की आवश्यकता रहने वाली है? तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कोई कंपलसरी नहीं है।
यदि आपने आठवीं पास की हुई तो आप, आप यहाँ पर आठवीं की मार्कशीट का उपयोग कर सकते हैं। टेंथ आपने पास की हुई तो आप यहाँ पर टेंथ की मार्कशीट का उपयोग कर सकते हैं। जैसे मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, जैसे मैं यहाँ पर आप सभी को जो आवेदन की प्रक्रिया बता रहा हूँ वो आप सभी की चौकीदार पोस्ट के लिए बता रहा हूँ, जो आपकी 5th पास पोस्ट रहने वाली है। हम सभी जानते हैं कि हमारे पास 5th का कोई भी रिजल्ट नहीं होता, ना ही कोई मार्कशीट होती है। तो आप सभी को क्या करना है, आपके पास नहीं है तो आप टेंथ के अपने डॉक्यूमेंट रख देंगे, आप अपने टेंथ की मार्कशीट का एक फोटोकॉपी यहाँ पर रख सकते हो। उससे आपका कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर रिजेक्ट नहीं होगा। आपके बहुत देर से यहाँ पर कमेंट आ रहे थे लगातार। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को अपने यहाँ पर देखिए Qualification आपको मेंशन करनी होगी, टेंथ आपने किस बोर्ड से पास की, इसके बाद किस ईयर में पास की, आपकी डिवीजन कौन सी थी और आपकी परसेंटेज कौन सी है, उसके बारे में आप सभी को जानकारी दे देनी होगी। इसके बाद आपको सीरियल नंबर दो डालना है, यदि आपने ट्वेल्थ पास की हुई तो ट्वेल्थ के बारे में जानकारी देंगे। इसके बाद सीरियल नंबर तीन डालेंगे, यदि आपके पास ग्रेजुएशन है तो ग्रेजुएशन के बारे में जानकारी देंगे, डिप्लोमा है डिप्लोमा है तो डिप्लोमा के बारे में जानकारी देंगे। यदि आपके पास आईटीआई है तो आप यहाँ पर आईटीआई के बारे में भी जानकारी दे सकते हो। इसके बाद फ्रेंड्स यदि आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं, यदि पहले आप अजमेर कैंट में कार्य कर चुके हैं तो आप यहाँ पर यस पर टिक का चिन्ह लगाएंगे, वरना आपको नो पर टिक का चिन्ह लगा देना होगा। यदि आप प्रेजेंट एम्प्लॉयड हैं तो आप यहाँ पर उसके बारे में जानकारी देंगे, वरना रिक्त छोड़ देना होगा। यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर उसके बारे में जानकारी देंगे और आपको यहाँ पर डिटेल में जानकारी दे देनी होगी। यदि आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, ना ही आप प्रेजेंट एम्प्लॉय हो, तो आपको पंद्रह और सोलह नंबर ऑप्शन को यहाँ पर रिक्त छोड़ देना होगा। ये आपके ऑप्शनल रहने वाले हैं, ये ओनली प्रेजेंट एम्प्लॉयज के लिए और एक्सपीरियंस वालों के लिए रहने वाले हैं, तो आपको इनको रिक्त छोड़ देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हम आते हैं आपके थर्ड पृष्ठ की तरफ। थर्ड पृष्ठ में देखिए फ्रेंड्स आपके यहाँ पर बहुत ही नॉर्मल रहने वाला है। सबसे पहले मैंने आप सभी को बताया, यदि आप जनरल ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हो तो आपके यहाँ पर तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी है। यदि आप एस सी एस टी या फीमेल कैंडिडेट हो तो आपकी कोई भी यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी नहीं रहने वाली है। मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा आपको एप्लीकेशन फ़ी का पेमेंट कैसे करना होगा। सबसे पहले आपको अपने पोस्ट ऑफिस में जाना होगा। जब भी आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करने जाएँ तो आपको पोस्ट ऑफिस में वहाँ पर एक सौ रुपये का आपको पोस्टल स्टाम्प यानी आपको डीडी या डिमांड ड्राफ्ट आपको खरीद लेना होगा। इसके बाद डीडी में आपका एक नंबर होगा जिसको कहते हैं डीडी नंबर, उसको आप सब यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद किस डेट को आपने वहाँ से परचेज किया है और आपको अपने यहाँ पर पोस्ट ऑफिस का नाम मेंशन कर देना होगा। और जो आपके आपको वहाँ से डीडी मिला उस डीडी को आप अपने लिफाफे में रख देंगे, उस पर भी आपको सेम जानकारी फिलअप कर देनी होगी। तो इसकी डिटेल में जानकारी आप पोस्ट ऑफिस से भी जानकारी ले सकते हैं। इस-, इसके अलावा फ्रेंड्स बात करेंगे आपके, देखिए आपका पोस्ट ऑफिस के थ्रू हो जाएगा, इसमें कोई आपकी ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। वहाँ पर आपको सौ रुपये का एक पोस्टल ऑर्डर आपको खरीद लेना होगा, डिमांड ड्राफ्ट आपको खरीद लेना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए, यदि आप अजमेर कैंट में यदि आप एम्प्लॉयज हैं या आप कोई अदर मेंबर, कोई सदस्य मेंबर है कोई घर में, तो आप यस का टिक चिन्ह लगा देंगे, वरना आपको नो पर यहाँ पर टिक का चिन्ह लगा देना होगा। इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले आपको गांव या सिटी का नाम मेंशन करना होगा, डेट आज की मेंशन करनी है। इसके बाद आपको अपने सिग्नेचर करने होंगे। इसके बाद आपको अपना फुल नेम मेंशन कर देना होगा। फ्रेंड्स आपका एक बड़ा डाउट रहता है कि भाई हमको यहाँ पर जो डीडी पे कराना है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट का, कभी-कभी क्या होता है कि पोस्ट ऑफिस में सौ रुपये का डीडी नहीं मिल पाता है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप पचास पचास रुपये के दो डीडी भी खरीद सकते हैं, वरना सौ रुपये का हर एक पोस्ट ऑफिस में मिल जाता है।
इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना है, आप जानेंगे आपके डॉक्यूमेंट को लेकर कि आप सभी को यहाँ पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता रहने वाली है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप एजुकेशन Qualification सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी करवा लेंगे। नहीं जैसे आपके पास जो भी Qualification है वो सभी Qualification सर्टिफिकेट, जैसे आपने दसवीं पास की हुई है तो दसवीं की मार्कशीट की फोटो, बारहवीं पास की हुई है तो आप सभी बारहवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी करवा लेंगे। आपको कास्ट सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी करवा लेनी होगी। कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर आप सभी के कई डाउट बनते हैं कि भाई हम तो जनरल कैंडिडेट हैं तो हमारा तो कास्ट होता ही नहीं है, तो यहाँ पर जनरल कैंडिडेट को नहीं रखना है। यदि आप ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट हो, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आवेदन कर रहे हो तो आप सभी को ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी करवा लेनी होगी। यदि आप S C, S T M, O B C candidate हो तो आप सभी को यहाँ पर सेंटर की जाति की फोटोकॉपी करवानी है, स्टेट की नहीं करवानी होगी। इसके बाद आपको यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट, निवास प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी करवा लेनी है, आधार कार्ड की फोटोकॉपी करवा लेनी होगी। इसके अलावा आपको तीन पासपोर्ट साइज फोटो आपको अलग से अपने लिफाफे में आपको रखकर सेंड करने होंगे। आपको यहाँ पर दो लिफाफों की आवश्यकता रहने वाली है। आपको लिफाफे में बताने वाला हूँ कैसे आपको फिलअप करने होंगे। इस प्रकार के आपको दो लिफाफे आपके पास रहने चाहिए, जिन पर आपको यहाँ पर तीस रुपये का पोस्टल स्टाम्प यानी आपको डाक टिकट लगा देना होगा। डाक टिकट जो आपका मिलेगा वो आपके पोस्ट ऑफिस से मिल जाएगा। आपको क्या करना है, आपको वहाँ पर तीस रुपये का कह देना कि हमको पोस्टल स्टाम्प एंड डाक टिकट चाहिए, तो वो आपको तीस रुपये का दे देंगे। इसके बाद छोटा वाला लिफाफा है, इसके बाद आपको एक बड़े वाले लिफाफे की आवश्यकता रहने वाली है।
जानेंगे कि।
छोटे वाला जो आपका लिफाफा है इस प्रकार के पास आपके पास दो लिफाफे रहने चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना है, पर टू लिखना होगा, कॉमा लगाना और सबसे पहले आपको अपना नाम सन ऑफ करके पिताजी का नाम, इसके बाद आपको एड्रेस अपना मेंशन कर देना, अपने गांव, city, post office, district, state यहाँ पर आप मेंशन करेंगे, यहाँ पर पिन कोड और अपना यहाँ पर एक मोबाइल नंबर एंटर कर देंगे। अब फ्रेंड्स आपको याद रखना है कि आपको इस प्रकार के दो लिफाफों की यहाँ पर आवश्यकता आप सभी को रहने वाली है। तो आप सभी को ऐसे दो लिफाफे आपको लेने होंगे। दो लिफाफों को सेम ही आपको फिलअप करना है, इनमें आपको कुछ भी नहीं रखना होगा। इस प्रकार के दो लिफाफों पर आप सेम इस प्रकार एड्रेस अपना मेंशन करेंगे और आपको पंद्रह रुपये का डाक टिकट यहाँ पर लगा देना होगा और पंद्रह रुपये का डाक टिकट आपको दूसरे वाले पर लगा देना होगा। मैंने यहाँ पर पर्सनल जानकारी हम शेयर नहीं कर सकते यूट्यूब की पॉलिसी के कारण, इसलिए मैंने इस नंबर को और यहाँ पर इसका ये पिन कोड पर आपका डैश कर दिया है, तो इसे इसको लेकर आपको कोई परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पर बड़े वाले लिफाफा आपके पास रहना चाहिए, जिस पर आपको सबसे पहले लिखना होगा application for the post office. इसके बाद किस पोस्ट के लिए आवेदन किया उस पोस्ट का नाम मेंशन करेंगे, कैटेगरी लिखेंगे, कैटेगरी क्या है, general, OBC, EWS, SC, ST. General और यूआर सेम ही होते हैं तो आप यूआर भी लिख सकते हैं, आप जनरल भी लिख सकते हैं। इसके बाद आपको फ्रॉम लिखना है, कॉमा लगाना है, आपको अपना नाम सन ऑफ करके पिताजी का नाम, विलेज क्या है, पोस्ट ऑफिस क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्टेट क्या है, पिन कोड यहाँ पर आप सभी मेंशन कर देंगे। इसके बाद टू लिखना है, कॉमा लगाना है, ये आपको कौन सा यहाँ पर एड्रेस मेंशन करना होगा जहाँ पर आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करना है, वो आपको एड्रेस मेंशन करना है, नहीं आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा cantonment board Nasirabad Ajmer Rajasthan, pin code आपको यहाँ पर मेंशन कर देना होगा। अब आप सभी को एड्रेस कहाँ पर मिलने वाला है, तो आप सभी को लिंक जो वीडियो के कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करा देगा, आप उसको ओपन कर लेंगे और वहाँ पर आपको डिटेल जानकारी दी गई है। साथ ही आपको वहाँ पर डॉक्यूमेंट के बारे में डिटेल जानकारी दी गई है, आपको सेंडिंग एड्रेस आपको यहाँ पर उसमें देखकर आप सभी यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद आप सभी को क्या करना होगा, सभी डॉक्यूमेंट को इस प्रकार रखने के बाद आपको सभी डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी करवाने के बाद सभी डॉक्यूमेंट को इस प्रकार स्क्रॉल आप सभी को कर लेना होगा।
जैसे आप स्क्रॉल करेंगे तो आप सभी को क्या करना है, यहाँ पर जो आपका छोटा वाला जो आपने लिफाफे हैं, आपके पास इस प्रकार के दो लिफाफे हैं, उनको आप इसके ऊपर रखेंगे। तीन पासपोर्ट साइज फोटो जस्ट इसके ऊपर रख देंगे। इसके ऊपर रखने के बाद आप सभी को सभी को बड़े वाले लिफाफे में पैक कर देना होगा। अपने पोस्ट ऑफिस में जाना और इसको रजिस्टर्ड पोस्ट या स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप सभी को सेंड कर देना होगा। इस प्रकार जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो कंप्लीट फिलअप हो चुका होगा। I hope आप समझ चुके होंगे ना, अभी आपको कोई डाउट नहीं रहा होगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं है लाइक कर देना, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो और आगे ऐसे ऑफलाइन फॉर्म के नोटिफिकेशन या ऑफलाइन फॉर्म फिलअप के रिगार्डिंग जानकारी लेने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलता हूँ किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।